दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक न्यू वीडियो में। एंड गाइस आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड कमाल का होने वाला है अगर आप एक अमेज़न पे यूज़र हो तो, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ अमेज़न पे का जो वॉलेट होता है उसे activate kaise kiya jata hai. क्योंकि दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि अमेज़न पे की तरफ से आपको कई बार कैशबैक वगैरह मिलता है तो आप इस कैशबैक का यूज़ नहीं कर पाते हो, और ऐसा इसलिए होता है कि अमेज़न पे का जो कैशबैक होता है वो आपके अमेज़न पे अकाउंट के अंदर ऐड नहीं किया जाता है, बल्कि वो आपके amazon pay wallet के अंदर ऐड किया जाता है। और आप इस कैशबैक का तब तक यूज़ नहीं कर पाओगे जब तक कि आप अपने amazon pay wallet को activate नहीं कर लेते। इसलिए दोस्तों अगर आप भी इस कैशबैक का यूज़ करना चाहते हो तो आपका amazon pay wallet activate होना ज़रूरी है। तो चलिए आज के इस vedio को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि amazon pay wallet kaise activate kiya jata hai. तो फ्रेंड्स अगर आप भी सीखना चाहते हो और जानना चाहते हैं कि amazon pay wallet को कैसे activate kiya jata hai तो आज के इस vedio में एंड तक बने रहिए। मैं आप सभी को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि कैसे amazon pay wallet को activate किया जाता है। लेकिन इससे पहले दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो सबसे पहले दोस्तों vedio को लाइक कर दीजिए, और दोस्तों आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल Tech India Pe कुछ सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों vedio के नीचे एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए, ऑल के नोटिफिकेशन को जरूर से अलाउ कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं इसी तरह के वीडियोज़ लाता रहता हूँ जिसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप इस तरह के आने वाले अपडेट का सबसे पहले फ़ायदा उठाए। तो चलिए दोस्तों हम फटाफट vedio को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों amazon pay wallet को activate करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, बहुत ही सिंपल तरीका है फ्रेंड्स। आपको सबसे पहले अमेज़न एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और जैसे ही आप अमेज़न एप्लीकेशन को ओपन कर लोगे यहाँ पर आपको अमेज़न एप्लीकेशन का होम पेज देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको कुछ प्रोडक्ट वगैरह देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों नीचे में आपको थ्री लाइन दिख रहा होगा, यहाँ पर आप देख सकते हो थ्री लाइन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और जैसे ही आप थ्री लाइन पर क्लिक कर लोगे आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा और दोस्तों यहाँ पर आपको प्रोडक्ट के कैटेगरी वगैरह देखने को मिलेंगे और नीचे में आपको कुछ ऑप्शन वगैरह देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों आपको करना क्या है तो ऊपर में आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, अमेज़न पे और उसके बाद अमेज़न मिनी टीवी। तो सिंपली आपको अमेज़न पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर लोगे उसके बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो नीचे में आपको कुछ ऑप्शन वगैरह देखने को मिल जाएंगे। और फ्रेंड्स यहाँ से आपको अपना वॉलेट कैसे activate करना है तो वो भी मैं आप सभी को यहाँ पर से दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको अपना बैंक देखने को मिलेगा। जो भी बैंक आपने अमेज़न पे अकाउंट के अंदर लॉगिन कर रखा होगा वो बैंक आपको यहाँ पर से देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो सेटअप वाला ऑप्शन दिख रहा होगा। उससे पहले मैं आप सभी को एक चीज़ दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो मुझे पंद्रह रुपये का जो कैशबैक मिला है वो मेरे amazon pay wallet के अंदर ऐड है। देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पंद्रह रुपया दिखाई दे रहा होगा, लेकिन मैं इसका यूज़ नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मेरा जो amazon pay wallet है वो activate नहीं है। तो चलिए यहाँ से हम सबसे पहले अपने amazon pay wallet को activate कर लेते हैं। तो सबसे पहले सेटअप वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हो यहाँ पर आपको कुछ डिटेल देखने को मिलेंगे और साथ में दोस्तों टेन के जो मंथली लिमिट है उसका भी आप यहाँ पर यूज़ कर पाओगे। उसके बाद दोस्तों नीचे में आपको अपना नाम, आपका फ़ोन नंबर देखने को मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है तो नीचे में आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन दिख रहा होगा डॉक्यूमेंट आईडी, यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको डॉक्यूमेंट आईडी यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा। तो सेलेक्ट करने के लिए क्या करना है, तो नीचे में सेलेक्ट आईडी टाइप पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो आईडी टाइप के अंदर आपको सारे चीज़ मिल जाएंगे। जैसा कि आप सभी देख सकते हो, सबसे पहले आपको PAN card, passport, voter ID, driving licence, ये सारी चीज़ आपको यहाँ पर से देखने को मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ से आपको एक डॉक्यूमेंट आईडी को सेलेक्ट कर लेना होगा। तो चलिए यहाँ से हम अपने पैन कार्ड को ही सेलेक्ट कर लेते हैं और आपने जो भी यहाँ पर डॉक्यूमेंट आईडी सेलेक्ट किया होगा उसका नंबर आपको यहाँ पर ऐड कर देना होगा। तो चलिए फटाफट हम अपना पैन कार्ड यहाँ जो मैंने डॉक्यूमेंट आईडी सेलेक्ट किया है यहाँ पर देख सकते हो पैन कार्ड को मैंने सेलेक्ट किया है, तो यहाँ से मैं पैन कार्ड नंबर यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। और आईडी नंबर ऐड करने के बाद दोस्तों नीचे में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा कंटिन्यू, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप इस पर क्लिक कर लोगे आपका यहाँ पर वॉलेट एक्टिवेट हो जाएगा सफलतापूर्वक। आप देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कुछ समय वेट करना होगा, उसके बाद आपका वॉलेट यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएगा। फ्रेंड्स देख सकते हो मेरा जो वॉलेट है वो एक्टिवेट हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर आप अपना अमाउंट यहाँ पर ऐड कर पाओगे। फ्रेंड्स यहाँ पर आप जितना अमाउंट चाहो यहाँ से आप ऐड कर पाओगे। तो दोस्तों आप भी कुछ इस तरह से amazon pay wallet को activate कर पाओगे। तो दोस्तों कैसा लगा vedio आपको, उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों vedio आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा एंड यूजफुल भी लगा होगा। दोस्तों अगर vedio पसंद आया तो सबसे पहले दोस्तों vedio को लाइक कर दीजिए और दोस्तों इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल Tech India Pe को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। तो दोस्तों आज के इस vedio में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट vedio को लेकर। तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिए। Good bye.